ओके, सो गुड इवनिंग बच्चों, गुड इवनिंग, कैसे हो? एकदम ठीक। आ, थोड़ी थोड़ी दिक्कतें आ जाती हैं तो थोड़ा सा लेट हो जाता है कई बार, but we are again on the same platform NEET Academy के चैनल पर, और आज हम चैप्टर को ख़त्म करने वाले हैं। This is what I am planning. सबसे अच्छी चीज़ ये कि चैप्टर बहुत सिस्टमेटिक चल रहा है और मैं इस चैप्टर का कल वन शॉट अराउंड छः साढ़े छः बजे के आसपास लूँगा, जिसमें मैं आपको कंप्लीट एनसीईआरटी पढ़ाने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको कंप्लीट एनसीईआरटी पढ़ाने वाला हूँ। तो मैं चाहता हूँ वो बच्चा जो मेरे साथ जुड़ा हुआ है और अच्छे से पढ़ना चाहता है इस चैप्टर को, वो कल शाम को मुझसे ज़रूर मिले। मेरे टेलीग्राम चैनल पर भी ज्वाइन हो जाओ और मुझे बता दो कि वॉइस वगैरह ठीक है, क्योंकि मैंने ये सारा सेटअप अभी दोबारा से किया है। कई बार ये चीज़ें होती ही रहती हैं, नॉर्मल है। मुझे जानते हो, मेरा नाम अनुराग है और आपको अनअकैडमी पर biology पढ़ा रहा हूँ बच्चों। सबसे अच्छी चीज़ ये कि अनअकैडमी का इस यूट्यूब चैनल पर पढ़ाने के अलावा अनअकैडमी का खुद का अपना एक प्लेटफॉर्म है जिसको हम अनअकैडमी लर्निंग ऐप बोलते हैं। एक सॉफ्टवेयर सा है और उस सॉफ्टवेयर का बहुत बेहतर बेनिफिट है क्या कि आप पूरी की पूरी लेक्चर्स को, है ना, पूरा syllabus कंप्लीट वहाँ से देख सकते हो। ये कुछ बेनिफिट्स आप लोगों को वहाँ पर डायरेक्टली मिल जाते हैं। And the best thing is live classes, recordings और वीकली टेस्ट, डाउट सेशंस, मतलब बहुत से teachers like more than hundred educators हैं जो आपको वहाँ पर प्लस पे पढ़ा रहे हैं, इंक्लूडिंग मी। तो बस बेहतरीन तरीके से वहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं, अपनी रेगुलरिटी को बना सकते हैं। एक स्टेप और आगे अनअकैडमी का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है जहां पर बच्चों आप लोग एक पर्सनल कोच के साथ पढ़ सकते हैं और सारे फीचर्स जो प्लस के हैं वो ऑलरेडी आपको मिलते हैं। कुछ अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं, जैसे एक जंबो कॉम्बो ऑफर बोलते हैं ना इसको। NEET और आईआईटी जेई का दोनों का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, आपके पास मैथ्स बायो है या आपका भाई आपका फ्रेंड है और साथ में आप लेना चाहते हैं, तो दो साल की फीस सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। इसमें भी कोड लगा लेना, बहुत से ऑफर्स हैं। आ, दो साल के सब्सक्रिप्शन पर आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में मेरे कोड से ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल रहा है। And the best thing is यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ प्लस पे भी बहुत अच्छे अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं, तो ऑफर्स अवेल करें। और कुछ बैचेस स्टार्ट हुए हैं, उन बैचेस को आप ले सकते हैं, है ना। अभी अभी बस लेटेस्ट ही स्टार्ट हुए हैं, तो किसी भी बैच में एनरोल कर जाओ, पॉसिबिलिटीज़ बहुत अच्छी अच्छी किसी भी बैच में। और अगर neet 2021 देना है और अब जैसे कोई बैच कहीं से दिख नहीं रहा है, बहुत से लोगों ने छोटे छोटे क्रैश कोर्स कर रखे हैं, और सबसे अच्छा क्या है कि इस रिवीजन वाले उसमें आ जाओ, पूरी तरह से फ्री है, है ना। तो इसको हम रिवीजन कैंप बोल रहे हैं, इसमें आ सकते हो। और स्टिल एक साल या दो साल के बच्चे हो तो एक साल या दो साल का सब्सक्रिप्शन प्रॉपर तरीके से यहाँ पर ले सकते हो। कहाँ गया ये वन ईयर या फिर टू ईयर, ठीक। चलो फिर कहानियों को स्टार्ट करते हैं।
ठीक है, चलो कहानियों को स्टार्ट करेंगे। और हम लोग कल तक जो भी हमारा लास्ट लेक्चर था उसमें फिश के बारे में कुछ चीज़ें पढ़ रहे थे, आज थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे। कंपोजिट फिश, फिश फार्मिंग है ना, कंपोजिट फिश फार्मिंग बिल्कुल सिस्टमैटिक तरीके से हम यहाँ पर काम करेंगे। Now the thing is important क्या है यहाँ पर, सबसे अच्छी चीज़ क्या कि जब हम ये पढ़ाई कर रहे हैं, है ना, इस पढ़ाई को कर रहे हैं सिस्टमैटिक तरीके से, कंपोजिट फिश फार्मिंग में होती, होता क्या है ये भी समझनी बहुत ज़रूरी, बहुत ज़रूरी है। तो हम क्या करते हैं, सिलेक्टेड स्पीसीज ऑफ फिश को लेते हैं, एक जगह रखते हैं किसी पॉन्ड में, है ना, और उससे क्या होता है, प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। इससे फायदा क्या, जैसे ये एक क्रॉप लैंड है, यहां पर फिश को पाल दिया, अब फिश क्या करेगी, पेड़ को तो खाएगी नहीं, आपस में है, उससे जो फीकल मटेरियल निकला वो उस प्लांट के लिए मेन्योर का काम कर रहा है। तो एक तरह से हमने दो दो काम किए, collectively called as composite fish farming, ठीक है ना। फ्यू सेलेक्टेड स्पीसीज है ना of fish are stocked together in proper proportion in pond, total production of fish increases. तो इसके लिए हमने वर्ड यूज किया। अब इसमें इस बात को समझना, जो स्पीसीज हैं ऐसी रखी जाती हैं जो आपस में एक दूसरे को हार्म ना करें, do not harm each other, do not harm each other. ठीक, और सबसे अच्छी, अच्छा फायदा क्या है, चाहे यहां की बात करो चाहे यहां की बात करो, हर जगह पर कभी भी उस पूरे एरिया का यूटिलाइजेशन इससे पहले नहीं होता था। भाई फिश है, एक तरह की फिश है, मान लो वो नहीं मार्केट में बिक रही तो क्या करोगे, यहाँ वेराइटीज हैं तो पूरा एरिया प्रॉपरली यूटिलाइज हो पाता है, पूरा एरिया प्रॉपरली यूटिलाइज हो पाता है। पहली बात, डिफरेंट स्पीसीज आपस में कॉम्पीट नहीं करती क्योंकि उनका खाना अलग है, उनका खाना अलग है, इससे बड़ा सुकून रहता है और हर एक ग्रो करता है और फुल्ली यूटिलाइज हो जाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट वाइज बात कर पाते हैं। जैसे कंपोजिट में किसको किसको आपस में रखना पड़ता है, मान लो ये पॉन्ड है, ध्यान से सुनना, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बता रहा हूँ। मान लो ये पॉन्ड है, मान लो ये सरफेस, तो हमने यहाँ पर क्या रखा, कटला फर्स्ट नंबर पर। हम मृगाला की जब बात करते हैं तो वो बॉटम में हमेशा ग्रो करेगा, सरफेस पर आएगा या नहीं, कटला सरफेस पर है। और ये ये कॉलम फीडर्स है ना, इसमें कौन लैबियो रोहिता की बात करते हैं। तो देखो हमने तीन रखे एक साथ, हमने तीन रखे और तीनों ने अपनी अपनी रेंज बना रखी है। एक बिल्कुल नीचे हमेशा रहती है, ऊपर आती ही नहीं, एक मिडल में एक, और ये भी नहीं कि आपस में लड़ाइयाँ कर रहे हैं, इनका फूड भी डिफरेंट है, बहुत सी चीज़ें डिफरेंट है। नोट कर लेंगे ना, छोटी छोटी चीज़ें हैं जो नॉलेज इंप्रूव करती हैं। प्योर एनसीईआरटी की चीज़ें तो हम लोग कल करेंगे ही करेंगे, है ना, प्योर एनसीईआरटी की चीज़ें हम लोग प्रॉपर तरीके से कल करेंगे। आज का लेक्चर थोड़ा सा लंबा लेकर जाऊंगा। अच्छा, इसके बाद कुछ और बातें करते हैं।
ये जो बड़े बड़े वो होते हैं ना, अब आप कोस्टल एरियाज में जाओगे तो आपको ऐसे फिशरमैन मिलेंगे, बहुत ज़्यादा पैसे आते हैं इसमें। क्यों? एक बार में कई टन मछलियाँ पकड़ते हैं क्योंकि समुद्र तो बहुत बड़ा है। तो यहाँ पर मैराइन फिशरीज में जितने भी ओशन या सी वाटर में जितने भी फिश मिलती हैं, है ना, जितने भी इनफैक्ट जो ऐसे एनिमल्स हैं, ऐसे जो आदमी खाता है, एक्वाकल्चर सो कॉल्ड, पानी के अंदर जितने, तो वो चीज़ें आपको याद रखनी होंगी यहाँ पर। अब इसमें कुछ कुछ इक्विपमेंट्स होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक फिश लोकेटिंग इक्विपमेंट्स, वो सोनार सिस्टम जैसा सा होता है, कहाँ पर ज़्यादा झुंड है वो रिफ्लेक्ट करता है ना अपने साउंड वगैरह वेव्स के थ्रू, तो वो उस जगह पर जाते हैं। इनफैक्ट इनके आसपास वाले जितने भी ऐसे एरियाज होते हैं वहाँ पर अलग से अनाउंसमेंट होता है कि आज वहाँ पर जाओ, वहाँ फिश ज़्यादा हैं, आज वहाँ पर मत जाओ, वहाँ तूफान आने वाला है। इस टाइप की चीज़ें इनके हेल्प के लिए की जाती हैं, क्योंकि इंडिया में एक इकोनॉमी का बहुत सा पार्ट ये भी रिस्पॉन्सिबल हैं। मछलियों को पकड़ा, ऑल इंडिया एक्सपोर्ट किया, और वहाँ का मेन फूड भी क्या है, फिश है। और ये भी हमें समझना है कि हम अगर ना खाएं, ज़्यादा खाना अलग होता है, exploitation is different thing, but अगर हम ना खाएं तो फूड चेन भी डिफरेंट थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रही, ज़्यादा कोई चीज़ अच्छी नहीं होती। तो बैलेंस भी कर रहे हैं और एक इकोनॉमिकल सोर्स भी है, तो ये एक अच्छी चीज़ है, एक सिस्टमेटिक चीज़ है। देख रहे हो कितनी भीड़ लगी हुई है एक समुद्र से चीज़ें निकालने के लिए, इतने लोग मिलकर भी पूरा समुद्र खाली नहीं कर सकते क्योंकि अपने आप में ओशन बहुत बड़ा है। एक चीज़ अच्छा, इससे लिए बहुत से सोर्सेज हैं ना, जैसे कि है ना सार्डीन्स है, मैक्रियल है, ये साउथ वेस्ट कोस्ट में बहुत ज़्यादा मिलते हैं, है ना। इस रिसोर्सेज से क्या पता चलता है कि साउथ वेस्ट कोस्ट में कौन सी मछलियाँ ज़्यादा हैं, मैक्रियल और सार्डिन्स, ठीक है। और ये एक इंपॉर्टेंट फिश लेबर की बात कर रहे हैं ना, मछलियाँ पकड़ रहे हैं, ऊपर से खींच रहे हैं, मल्टीपल मेथड्स होते हैं, उस एरिया में जाएंगे, कुछ कुछ उसके अंदर ऐसा सा डालेंगे ताकि मछलियाँ अट्रैक्ट हों, मछलियाँ पकड़ कर लेकर आते हैं। रोज का काम है और ये काफ़ी खतरनाक काम है ना, काफ़ी। बाकी तुम लोगों में से जो बच्चे महाराष्ट्र के हैं या उधर साउथ साइड के हैं, उनको ये सब चीज़ें ऑलरेडी पता है। कुछ नेम, कुछ एरिया ऑफ अवेलेबिलिटी, कुछ नेम और कुछ एरिया ऑफ अवेलेबिलिटी की बातें हम करने वाले हैं। बॉम्बे डक, महाराष्ट्र में नाम से ही बॉम्बे डक हो। ईल काफ़ी ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, जितने भी कोस्टल एरियाज हैं वहाँ हिल्सा, ईल ये सब मिलते हैं। ईस्ट और वेस्ट दोनों ही कोस्टल एरियाज में आपको सैल्मन मिलते हैं और सार्डीन्स वेस्ट दोनों में, है ना, तो ये वेस्ट और साउथ कोस्ट में। अगेन मैं बोल रहा हूँ उस डाटा को याद नहीं करना है, you have to learn this, simple समझ लो, काम बन जाएगा। एक छोटी सी चीज़ समझाना चाहता हूँ, फिश के जितने भी डिजीज़ हैं उनसे रिलेटेड हम कुछ बातें करेंगे, जितनी फिश से रिलेटेड जितनी भी डिजीज़ हैं, है ना। अच्छा, आज कौन कौन आया है?
है ना। आज कौन कौन आया है बच्चा? थोड़े थोड़े बच्चे आ तो गए हैं, चलो वंडरफुल, ठीक है। तो कोई डाउट हो मुझसे पूछ सकते हो, क्वेरी कर सकते हो, है ना। अभिषेक है, आशुतोष है, वैष्णवी है, बहुत अच्छे, है ना। ठीक है, लगे रहो, है ना, मेहनत करते रहो, हार्डवर्क करते रहो। हम्म। चलो जी, तो फिर कहानियाँ आगे बढ़ाते हैं, थोड़ी सी और बढ़ाते हैं आगे, ठीक है। अब इसमें कुछ डिजीज़ की बात करते हैं, है ना। यहाँ पर कुछ नाम हैं आपको, ये सब बस सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं। जो डिजीज़ बैक्टीरियल है उनके कुछ नाम हैं यहाँ पर जो कि आपको नहीं याद रखनी। कुछ वायरल डिजीज़ हैं, बस नाम सुन लो। कई बार इनके गिल्स एरिया में फंगस लग जाता है, उनकी भी बात कर रहे हैं यहाँ पर। मतलब ऐसा नहीं कि फिश पानी के अंदर उनको कोई डिजीज़ नहीं हो सकती, कहने का मतलब ये, ये कुछ नाम है जैसे टेप वॉर्म, फ्लैट वॉर्म, ये सब हमारे अंदर भी होते हैं, इनके अंदर भी ये सब डिजीज़ लग सकती हैं, लग जाती हैं। और ऐसा नहीं कि हर फिश अच्छी ही होती है। जैसे मार्केट में फ़िश जब बिकती भी है ना, तो वो चेक करते हैं कि क्या इसमें कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, पता चले हम इसको बेचने के लिए ले जाएं और उसमें ऑलरेडी कोई बैक्टीरियल डिजीज़ हो, फंगल डिजीज़ हो। यस, पानी के अंदर भी फंगस लगता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी इंटरेस्टिंग अजीब सी हैं, है ना, आपको जो समझ में आना चाहिए। एक नया टॉपिक समझाना चाहता हूँ, ग्रीन रिवोल्यूशन। आप इनको देख रहे हैं, आपने सिर्फ नाम सुना होगा, आज इनका डायग्राम, इनका डायग्राम नहीं मतलब पिक्चर देख लें, डायग्राम तो नॉन लिविंग चीज़ों का होता है। तो ये हैं डॉक्टर, है ना, बोरलॉग, और इन्होंने पूरे वर्ल्ड में सबसे पहले ग्रीन रिवोल्यूशन लेकर आए। और इन्हीं के साथ में काम करते थे कौन? इंडिया के doctor M S Swaminathan, I C R के हेड थे, Indian Council of Agriculture Research. और बेस्ट थिंग इज, इंडिया के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन इन्होंने स्टार्ट किया इनको देखकर, है ना, कि हाँ जी कैसे कर रहे हैं, कोलैबोरेट किया डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग से, है ना। और इंडिया में एक इंडिया एनसीईआरटी की लाइन है, वीट की मैक्सिकन वैरायटी को लेकर आए, वीट की मैक्सिकन वैरायटी को लेकर आए। मेरी बात समझ पा रहे हो? वीट की मैक्सिकन वैरायटी को लेकर आए। ये छोटे छोटे पॉइंट्स आपको यहाँ पर याद रखना, छोटे छोटे पॉइंट्स स्पेशली याद रखना। ये दिख रहा है ग्रीन रेवोल्यूशन। अब एम एस स्वामीनाथन का फुल फॉर्म आज पहली बार सुन लो, पूरा इंटरेस्टिंग, बहुत इंटरेस्टिंग सा नाम है एम एस स्वामीनाथन। मैनकॉम्बू संबासवियन, है ना, संबासिवन, है ना, स्वामीनाथन, मनकोम्बू संबासिवन स्वामीनाथन एक इंडियन जेनेटिक्स के साइंटिस्ट थे। तमिलनाडु में, है ना, पैदा हुए, बहुत डिटेल नहीं जाना, और इंडिया में इनके साथ में बोरलॉग के साथ में आए और इन्होंने father of green revolution, father of green revolution. ये कुछ बेसिक्स हैं जो आपको स्पेशली समझ में आने चाहिए। और यहाँ पर इंडिया में कौन सी वैरायटी लेकर आए, दोबारा बता रहा हूँ, वीट की वैरायटी लेकर आए, डॉर्फ वैरायटी ऑफ वीट, जो होते छोटे हैं लेकिन उनकी प्रोडक्शन पर हेक्टेयर बहुत ज़्यादा होती है। इसको बिल्कुल बच्चों ऐसे समझो, अगर मेरे पास ये एक छोटा सा एरिया है, ये भी छोटा सा एरिया है, यहाँ पर प्लांट होते हैं मान लो पंद्रह, ऑफ कोर्स प्लांट पंद्रह ही लग सकते हैं, लेकिन इसमें जो फलियां होंगी हर एक पे मान लो एक एक है और इस पर हर एक पर मान लो चार चार है, तो सेम जगह पर आप ज़्यादा प्रोडक्शन कर सकते हो कि नहीं कर सकते? मेरी मेरी बात समझ पा रहे हो? एक सिंपल समझने के लिए। तो उसका प्रोडक्शन रेट बढ़ गया क्योंकि इंडिया में लैंड तो लिमिटेड है, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। तो why we need green revolution? Green revolution का मतलब सीधे शब्दों में समझो, खाने में रेवोल्यूशन। इंडिया में पहले प्रोडक्शन तो बहुत कम थी और हम वैसे भी गरीब थे, हमें बाहर से इंपोर्ट कराना पड़ता था। अब हुआ क्या, ये पहली बार आए और बहुत बड़ी चीज़ है ये, जिसकी वजह से भुखमरी हमारी बहुत हद तक कंट्रोल हुई। हम पढ़े लिखे नहीं थे, अंग्रेज़ों के जान, जाने के बाद जब देश पहली बार फ्रीडम में आया 1947 में, तो इंडिया के पास कुछ था ही नहीं। क्यों? हमेशा हम हैबिट, हम आज़ाद तो हो गए सो कॉल्ड, बट हमारे पास कुछ ऐसा सिस्टम नहीं था ताकि हम अपने आप को सर्वाइव कर सकें। हम क्या करते थे उससे पहले, अंग्रेज़ों के यहाँ पर बस वही कुछ राजा महाराजाओं का नाम सुना होगा जो गिने चुने हुआ करते थे, उनके भी पैसे वगैरह लूट के लेकर चले गए। लेकिन हम क्या करते थे, उनके यहाँ नौकर का काम कर रहे हैं, चौकीदार का काम कर रहे हैं, या अपनी खेतों में थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं, वही ट्रेडिशनल मेथड ऑफ खेती। हम बिजनेसमैन नहीं थे और जो थे वो पॉइंट वन परसेंट भी नहीं थे, ठीक है। अब पॉपुलेशन खूब बढ़ रही थी, तो भाई एक लैंड है, इस बात को समझना, how population and food production is related, ध्यान से सुनना। एक लैंड है इतनी बड़ी और एक आदमी है, उसके पास ये लैंड है। अगली जनरेशन में उसके दो बच्चे हुए, उसने इसको डिवाइड कर दिया। अब दोनों बच्चों में आधी आधी लैंड चली गई ना, लैंड तो लिमिटेड नहीं हुई, उन्होंने नया तो खरीदा नहीं क्योंकि वो तो वही चला रहे हैं जो बाप दादाओं की ज़मीन है। अगली जनरेशन में दोनों के दो दो बच्चे हुए, उन्होंने इसे डिवाइड, ये ज़मीन छोटी हो रही है, ये ज़मीन फिर इसने डिवाइड कर दिया हर एक को। आप देखो आने वाले ऐसे तो पंद्रह बीस सालों में किसी के पास कुछ रह ही नहीं जाएगा, बस घर बना ले रह लें, बहुत बड़ी बात। तो पहला तो हमें क्या करना होगा, पॉपुलेशन को कंट्रोल करना होगा। वो स्वामीनाथन का काम नहीं था, स्वामीनाथन ने अपना काम किया।
और उन्होंने, है ना, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ने फिर फूड प्रोडक्शन पर फोकस किया कि ठीक है चलो आपका लैंड कम हो रहा है, सारी चीज़ें हैं, पॉपुलेशन बढ़ रही है, गवर्नमेंट का काम है वो, फिर भी गवर्नमेंट अच्छा कर रही है उस पर। और अभी बहुत रूल लाने वाली, पता है तुमको, मुझे नहीं पता तुम कितने भाई बहन हो या तुम्हारे नोन में कितने लोगों के यहाँ कितने बच्चे हैं। गवर्नमेंट एक रूल लाने वाली है कि दो से ज़्यादा बच्चे नहीं, बैन, कुछ ऐसा रूल सुना है मैंने न्यूज़पेपर में सुना। ये अब फाइनल रूल ही ले आएगी मोदी गवर्नमेंट, कुछ भी कर सकती है वो, कई बार ना वो स्ट्रिक्ट डिसीजन वाली चीज़ें होती। तो आप इस बात को समझें, अगर ऐसा हो जाए, अच्छा है खराब है एक बाद का डिस्कशन है, बट द थिंग इज एक पॉपुलेशन लिमिटेड हो जाएंगे, लिमिटेड हो जाएंगे तो आपको अपॉर्चुनिटीज़ की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा बढ़ जाएंगी ना। भाई एक जॉब पर दस लोग हैं और एक जॉब जॉब पर दो हज़ार लोग हैं, तो कंपटीशन कहाँ है, बहुत ज़्यादा। जैसे आप पंद्रह लाख बच्चों में फाइट कर रहे होते हो, हर साल परेशान हो जाते हो। दीज आर द थिंग्स जो आपको प्रॉपर तरीके से समझनी होगी, प्रॉपर तरीके से समझनी होंगी, सिस्टमैटिक। तो यही कुछ चीज़ें थी, इन्होंने फूड प्रोडक्शन पर ध्यान दिया। तो वो जो मैक्सिकन वैरायटी थी और वो भी डॉर्फ वैरायटी, वो इंडिया में लेकर आए, लेकिन उसको डिस्कवर किसने किया था? नॉर्मन ई बोरलॉग, ठीक है, डॉक्टर बोरलॉग टू इंडिया। कहानियां समझ पा रहे हो? इसके अंदर फीचर्स क्या थे? ज्यादा ग्रेन प्रोड्यूस होता था ना, जैसे पहले सिर्फ मान लो इतने ग्रेन प्रोड्यूस हो रहे हैं, वीट के ग्रेन्स है ना, देखो ये फलियां, अब ज्यादा ग्रेन प्रोड्यूस हो रहा है उसी एरिया में, प्रोडक्शन ऑफ कोर्स बढ़ जाएगी, हाँ या ना, प्रोडक्शन बढ़ जाएगी। साथ साथ में यहां पर ध्यान से समझें, more stalk, more strong stalk, ताकि वो ग्रेन को सपोर्ट कर सके। भाई एक ग्रेन था तो जितना भी उसका स्टॉक था लंबा वाला, अब ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अगर होगा नहीं तो ये सारे गिर जाएंगे कि नहीं गिर जाएंगे? तो strong stalk to support the grain size, है ना, इंक्रीज्ड ग्रेन। ये दो तीन पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट थे, है ना। बाद में doctor M S Swaminathan also innovated new method for Indian farmers, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे को यूटिलाइज कर सकें। उन्होंने हाई यील्डिंग वीट वैरायटी को यूटिलाइज किया, फर्टिलाइजर्स भी उसमें मिलाए और उसमें मॉडर्न टेक्निक भी लगा दी, ताकि भाई इंडिया में डिजीज़ जल्दी से पकड़ लेती है, फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं, पेस्ट इन्फेक्शन हो जाते हैं। इंडिया की ज़मीन में कहीं कहीं पर तो बहुत ज़्यादा फर्टिलिटी है नहीं, उन्होंने सारे मेथड हुक एंड क्रुक लगा दिए। उन्होंने केमिकल फर्टिलाइजर्स भी डाले, मॉडर्न टेक्निक भी डाली, मैन्योर भी डाले और हाई वैरायटी तो डाले ही डाले थे, ताकि पक्की बात हो जाए कि क्या इंक्रीज्ड फर्टिलिटी हो रही है। तो दीज आर द थिंग्स जो आपको स्पेशली यहाँ पर समझना होगा। बहुत छोटी छोटी बातें हैं बच्चों जो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आनी चाहिए, है ना, समझ में प्रॉपर आनी चाहिए, राइट। कहानियां क्लियर, कहानियां क्लियर है ना, इसमें कोई दिक्कत किसी बच्चे को, हाँ या ना?
हाँ जी, इसमें किसी बच्चे को अभी तक कोई दिक्कत नहीं लग रही होगी शायद, है ना। चलो जी, चलो तो कहानियों को थोड़ा सा और सिस्टमैटिक समझते हैं, है ना। अब इन्होंने जो किया उससे चेंज क्या आया, इस बात को समझना, है ना। इंडिया इससे पहले देखो, छोटी सी लैंग्वेज, थोड़ी सी इंग्लिश का ट्विस्टिंग दे रखी है, बट है कॉमन सी चीज। बेगिंग बाउल से लेकर ब्रेड बास्केट तक इन्होंने अपने आप को चेंज करवाया। मतलब पहले हमें पूरी दुनिया से उधार मांगना पड़ता था कि जी हमें अपने लोगों को खिलाना है, हम अभी गरीब देश हैं, आपको पता होना चाहिए पूरी दुनिया से नेपाल, भूटान कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जहां से बहुत कम सब, मतलब बहुत ही कम टैक्स पर या टैक्स फ्री फॉर्म में वहां पर चीज़ें बेची जाती हैं। कई बार तो उनको जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है, क्योंकि गरीब देश है, उनके पास उतने रिसोर्सेज नहीं हैं, बट उनको दुनिया में सर्वाइव भी करवाना है क्योंकि एक पूरी पूरी कंट्री है, तो अलग अलग देश उनकी अपनी अपनी मदद करते हैं। फेवर कुछ लेते होंगे तो एक अलग बात है, मैं इतनी जीके नहीं जानता, बट द थिंग इज कि बहुत बार ऐसी चीज़ें, इनफैक्ट जब कोरोना वाली सिचुएशन हुई तो बहुत सी कंट्रीज ने इंडिया को भी बहुत सी चीज़ें दी, क्योंकि जब ज़रूरत पड़ी थी तो इंडिया ने भी अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग चीज़ें भिजवाई थी, है ना। तो वो आपस में आदान प्रदान एक दोस्तों के बीच में नहीं होता कि कभी तुमने मुझे कुछ दे दिया, कभी इंडिया हमेशा ही मांगता रहता था। उसको क्या बोलते हैं, बेगिंग बाउल, वो नहीं, वो कटोरा लेकर मांगना, बेगिंग बाउल। उससे एम एस स्वामीनाथन ने किस में चेंज कर दिया, ब्रेड बास्केट, है ना, रोटी से भरा हुआ बास्केट, टोकरी, ब्रेड मतलब रोटी। तो ये जो मॉडिफिकेशंस हैं बच्चों, है ना, ये जो मॉडिफिकेशंस हैं, कहानी को समझना, ये मॉडिफिकेशंस स्वामीनाथन की वजह से ही आ गए। इनफैक्ट आप देखो यहाँ एक डाटा दिया है, एनसीईआरटी में भी दिया हुआ, यील्ड ऑफ वीट कितनी बढ़ी, 12 मिलियन टन से 23 मिलियन टन। सिर्फ 4 क्रॉप सीजन में 12 मिलियन से 23 मिलियन टन तक बातें पहुंच गई। और ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ थी, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ थी कि इनका काम, ये जो चीज़ें थी वो आई सच में, है ना, ये चीज़ें सच में उसमें आई। इनफैक्ट ध्यान से समझो, इनफैक्ट स्टेट ऑफ पंजाब, तुम में से पता नहीं कितने बच्चे पंजाब के होंगे, ग्रीन रेवोल्यूशन में सबसे बेहतर काम करने वाला उस टाइम स्टेट जो था ना, वीट बास्केट निकलकर सामने आया। नहीं मतलब बांट रहा है, इतने ज्यादा प्रोडक्शन हो गई कि एक्सपोर्ट कर रहा है, वीट बास्केट वर्ड यूज किया इसके लिए। अच्छा, उन्होंने बोला कि एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, ऐसा नहीं कि इसमें कुछ लॉस हो रहा है, है ना। और साथ में देखो एग्रीकल्चर को भी हम ध्यान रख रहे हैं, फूड सिक्योरिटी को भी ध्यान दे रहे हैं, पता चले उसमें कोई चेंज आ जाए, कोई म्यूटेशन आ जाए, है ना। और बायोडाइवर्सिटी को भी प्रिजर्व कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम उसमें कुछ काट पीट कर रहे हैं। कम टाइम, कम एरिया में ज़्यादा production, this is the like best sustainable method, है ना, इस चीज़ में। और इन्होंने हमेशा एवरग्रीन रिवोल्यूशन को ही हमेशा, आ, फेवर किया है कि जी ऐसा नहीं कि आप ज़बरदस्ती कुछ दूसरी ही चीज़ ग्रो कर रहे हो, ग्रीन रेवोल्यूशन, एवरग्रीन रेवोल्यूशन, हमेशा ये चीज़ चलती रहनी चाहिए। छोटी छोटी बातें हैं। तो इस बेसिक चीज़ों को लाने वाले कौन थे? बेसिक चीज़ों को एम एस स्वामीनाथन। हमें जो बच्चों आज समझना है प्लांट ब्रीडिंग के बारे में हमको समझना है। देखो ग्रीन रिवोल्यूशन तो लेकर आ गए, बट पॉपुलेशन, अब आप इसको बुरा माने जैसा माने, पॉपुलेशन तो अभी भी मल्टीफोल्ड डेवलप होती जा रही है हर घर में। देखो बहुत सी चीज़ें कनेक्टेड हैं, आपकी एजुकेशन, आपकी इनकम और आपका ट्रेडिशन, ये सब कुछ आपस में कनेक्टेड है। कैसे कनेक्टेड है? आप पढ़े लिखे नहीं हो तो आपके साथ में एक छोटी सी चीज़ होती है क्या कि आप इन सब चीज़ों को पता ही नहीं होता कि ये जीडीपी क्या होती है, फैमिली इनकम क्या होती है। उनको बस ये चाहिए कि घर चल रहा है, सो कॉल्ड सिंपल सा वर्ड, घर चल रहा है। अब उनके दो बच्चे हों, पांच बच्चे हों, दस बच्चे हों, उससे उनको ज़रा सा भी फर्क नहीं पड़ेगा। उनको लगता है ज़्यादा बच्चे हैं, सब खा पी तो रहे हैं, क्या फ़र्क पड़ता। लेकिन फ्यूचर में उनके साथ क्या होने वाला है, हर एक अगर पाँच पाँच और दस दस बच्चे लेकर घूमेगा तो इमेजिन करो job possibilities, land possibilities, food possibilities, सब कुछ खत्म हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। एक टाइम ऐसा आएगा जब पॉपुलेशन एक्सप्लोजन कहलाएगा कम एरिया में। बिल्कुल मैंने पहले भी बताया था आपको, किस एरिया में मान लो पचास लोग मैक्सिमम आ सकते हैं, आप इसमें बीस और नहीं भेज सकते ना, जैसे ही साठ होंगे आपस में लड़ाइयाँ करने लगेंगे और यहीं से दंगे, फसाद, रेप केसेस, ये सब चीज़ें आती हैं। इमेजिन करो हर सिटी में गिन के दस हजार लोग हों, सिर्फ हर सिटी में दस हजार लोग हों, सबकी अपनी अपनी फैमिली हो, बैलेंस्ड फैमिली हो। क्योंकि इंडिया का सेक्स रेशियो जो है आपको पता है ना, नाइन थर्टी थ्री लड़कियां हैं वन थाउजेंड लड़कों पर, ऐसा बोलते हैं ना, एक सिंपल कैलकुलेशन है, कम ज़्यादा होता रहता है। इसका मतलब अगर मैरिज होती है नाइन थर्टी थ्री फीमेल्स हैं तो नाइन थर्टी थ्री मेल्स भी होंगे, मतलब इसका मतलब सिक्सटी सेवन मेल्स फैमिली के फॉर्म में नहीं है, दे आर अनएम्प्लॉयड, अगर एम्प्लॉयड भी। अच्छा, इस कंडीशन में क्या होगा? खाली दिमाग शैतान का दिमाग, लड़ाइयां, झगड़े, दंगे फसाद, रेप केसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। एक फैमिली मैन स्टेबल होता है। आप देखो ना, किसी सोसाइटी में अगर जाओ और आपको रेंट पर घर लेना है तो वो प्रेफर करेंगे कि फैमिली आए, क्योंकि family is a stable person. भाई दो लोग हैं, उनके दो बच्चे हैं, उसका काम है कि अपने परिवार को पालना है, चुपचाप जाना है और चले आना है बिना किसी पंगे के। एक लड़के में, एक लड़की में पंगे लेने वाली हैबिट ज़्यादा होती है, हार्मोनल चेंज हो जाते हैं ना, तो ऐसी चीज़ें हैं, ये सब कुछ चीज़ें कनेक्टेड है। तो आप एजुकेटेड हो तो आप एक बैलेंस फैमिली चाहोगे ताकि आप उनको पढ़ा सको। जब आप उनको पढ़ा पाओगे तो आगे भी वो अच्छे से काम करेंगे, एक सेक्स रेशियो सब जगह मेंटेन रहेगा, राइट। बट पॉपुलेशन तो तब भी बढ़ रही है, क्या करें? स्वामीनाथन वाली चीज़ें तो चल रही हैं कि ग्रीन रेवोल्यूशन है, प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, सब कुछ है, बट what to do अगर हमें किसी स्पेशल वैरायटी की ज़रूरत है, then we have to move on plant breeding. Plant breeding क्या होता है बच्चों? प्लांट ब्रीडिंग क्या होता है, इस बात को अगर समझें, एक प्लांट है मान लो और सीडलेस प्लांट है, मैंने इसके, इसका जो एक सीड था उस सीड के कई प्लूम्यूल्स बनाए और उससे हर प्लूम्यूल के छोटे एक्स प्लांट से नया प्लांट बना लिया। एक से चार बने, चार से आठ बने, आठ से सोलह बने, है ना, सोलह से बत्तीस बने, बत्तीस से चौंसठ बने। तो मल्टीफोल्ड्स प्लांट के पार्ट से ही हम नए प्लांट बना रहे हैं, है ना, वेजिटेटिव प्रोपगेशन जैसे बोलते हैं। तो यहाँ पर प्लांट ब्रीडिंग की भी बात कर रहे हैं, है ना, वही सेम चीज़ में हम प्लांट ब्रीडिंग की बात कर रहे हैं। सबसे पहले हम करेंगे क्या, हम जो प्लांट हमें क्रॉस कराना है आपस में उनको हम कलेक्ट करेंगे। कलेक्शन ऑफ वेराइटीज, अलग अलग जो भी हमारे पास वेराइटीज हैं उनको हम प्रॉपर कलेक्ट कर रहे हैं। अब वो सीड हो सकते हैं या फिर प्लांट के पार्ट हो सकते हैं, इनिशियल प्लांट के पार्ट हो सकते हैं। छोटी सी चीज़ें समझें, ठीक, ध्यान से सुनना। और जब ये प्लांट के पार्ट हम कलेक्ट करते हैं फिर उनको प्रॉपर एक बार ग्रो करवा कर देखेंगे, फिर उनको प्रॉपर हम क्या करेंगे, ग्रो करवा कर देखेंगे। तो improved variety not in cultivation और ओल्ड और लोकल देसी वेराइटीज जो भी हमने कलेक्ट किया उनको आपस में कलेक्ट करने के बाद हम उसको, है ना, प्रॉपर ग्रो करेंगे, देखेंगे कौन सी वैरायटी ज़्यादा अच्छी हो, ठीक है ना, कौन सी वैरायटी ज़्यादा अच्छी हो। तो हमें कौन सा सेलेक्ट करना है एज ए पेरेंट, और फिर उनके बीच में आपस में सेल्फ क्रॉप, सेल्फ पॉलिनेशन करवाए, ठीक है, एक। और किसको क्रॉस पॉलिनेशन कराना है हाई वैरायटी को, वो भी हमने सेलेक्ट किया। छोटी छोटी चीज़ें आपको यहाँ पर समझना। इसके बाद हाइब्रिडाइजेशन करते हैं। हाइब्रिडाइजेशन मतलब दोनों को आपस में क्रॉस करा के नई वैरायटी निकाल। आपको पता ना, ई मैस्कुलेशन, बैगिंग, ऐसे वर्ड आप लोगों ने पढ़े हुए हैं। ई मैस्कुलेशन, बैगिंग, छोटे छोटे वर्ड्स हैं। और जैसे ही आप इसको क्रॉस करते हैं हाइब्रिडाइजेशन, है ना, अब वो डिपेंड करता है ना कि आप उसको एक वैरायटी के बीच में क्रॉस कराते हैं या दो वैरायटी के बीच में। मान लो मैंगो है तो मैंगो के दो वेराइटीज़ हैं, अल्फांजो है और दशहरी है, मान लो दो वेराइटीज़, उनके बीच में क्रॉस करा रहे हैं या एक ही मैंगो दशहरी दशहरी में क्रॉस करा रहे हैं। इट डिपेंड्स ना कि दशहरी के भी अलग अलग प्लांट अलग अलग प्रोडक्शन एबिलिटी के होते हैं। भाई एक दशहरी का पेड़ हर साल एक टन आम देता है और एक दूसरा सिर्फ पचास ही देता है, तो ये भी तो एक वैरायटी हुई। इंट्रा वैरायटियल, इंटर वैरायटियल, या फिर स्पेसिफिक इसकी स्पीसीज चेंज कर दो या जेनरिक उनके जीन चेंज कर दो। ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ क्रॉस कराना चाहते हो। जैसे यहाँ पर बात करें ट्राइटिकली वीट और राई को आपस में क्रॉस करा दिया, दोनों की जीन ही, जीनस ही अलग है ना, वीट एंड राई को आपस में क्रॉस करा दिया, तो इसको बना लिया ट्राइटिकली, एक नई वैरायटी बना ली उन्होंने, एक नया वो बना लिया ना। ये सब कुछ प्रोडक्शंस हैं। जब आपने हाइब्रिडाइज कर लिया तो आपने क्या पता लगाया, ओके ये जो क्रॉस करने वाला, मान लो आपने दस दो सौ क्रॉस करवा दी, उससे जो प्रोडक्शन आई, तो आपने बोला अच्छा ये जो पचासवें नंबर का प्लांट हमने क्रॉस कराया था इसमें सबसे अच्छे कैरेक्टर आए हैं, तो हम सेलेक्ट करेंगे, selection of parents with desired character. पहले उनका पहले क्या बनाएंगे, प्योर लाइन बनाएंगे, ईमैस्कुलेट करेंगे पेरेंट्स से, मतलब ताकि हम प्रॉपर उसी से क्रॉस करवाएं जो हमें चाहिए। बैगिंग और टैगिंग कर दी कि जी ऐसा है, हमको इसको आपस में क्रॉस कराना है, टैगिंग के थ्रू हमें पता रहेगा कि किसमें हमने क्या चेंजेस किए हैं। फिर आर्टिफिशियल पॉलिनेशन करवाएंगे या जो भी आपको क्रॉस पॉलिनेशन की बात कर रहे हैं। फिर selection of this hybrid progenies की बात करेंगे और न्यूली सिलेक्टेड लाइंस फाइनली उसको हम क्या करेंगे, उनके अंदर हम देखेंगे किसके अंदर सबसे ज़्यादा अच्छा रेजिस्टेंस है डिजीज से, बैक्टीरिया से, वायरस से, पेस्ट से। मतलब कुल मिला के हम एक वो कर रहे हैं क्या, हाई वैरायटी जो वैरायटी है ना, हाई यील्ड वैरायटी है, वो आइसोलेट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम एक एक करके step by step, step by step, step by step चलते जाएंगे और हमारा फिर स्टेप फाइनली क्या होगा, we will get easily high yield variety. जो अगली बात हमें समझनी है हाई यील्डिंग वैरायटी के बारे में समझना, छोटी छोटी बातें हैं, पॉसिबिलिटीज को सिस्टमैटिक समझना। हमने क्या किया, इस टैगिंग से bagging, emasculation, selection, high variety का पेरेंट्स, सबको लेकर हमने एक हाई यील्डिंग वैरायटी बनाई। अब ये जो हाई यील्डिंग वैरायटी है, है ना, ये इसमें कुछ चीज़ें और भी हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमने इस हाई यील्डिंग वैरायटी से कोई एग्जांपल दो कि हमने बनाया है, अगर ऐसा कोई पूछे तो एनसीईआरटी में डाटा है। हमने हमेशा वीट का सेमी डॉर्फ वैरायटी ली, इनफैक्ट राइस की भी सेमी डॉर्फ वैरायटी ली और उससे हमको इंक्रीज प्रोडक्शन मिली। इस बात को समझना, प्लांट को लंबा होने में जो एनर्जी और मेहनत लगती है, अगर वो छोटा है तो उसका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा छोटे ही प्लांट।
इसको तो लंबा होने में लगा इसलिए इसका प्रोडक्शन हमेशा कम रहेगा। छोटे वीट प्लांट की वैरायटी हमेशा ज़्यादा, छोटे वीट और राइस वैरायटी हमेशा प्रोडक्शन ज़्यादा, तो इनका प्रोडक्शन ज़्यादा, ठीक। अब इंटरेस्टिंग चीज़ ये कि ये वीट वैरायटी जो मैक्सिकन वैरायटी थी, ये नॉर्मन ई बोरलॉग ने कहाँ बनाई? ध्यान से सुनना, एग्जाम में आता है ये, एनसीईआरटी की बात। डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग जो थे, है ना, इन्होंने international centre for wheat and maize improvement centre Mexico में है, यहां पर इन्होंने बनाई। तो कृपया इस नाम को याद रखना, है ना, इस नाम को याद करो। बातें समझेंगे। आई सी डब्ल्यू एम आई, है ना, जो भी आप इसको शॉर्ट, मैक्सिकन वैरायटी थी, मैंने अभी अभी बताया, चीज़ें आपको टिप्स पर पता होनी चाहिए। और इसका फ़ायदा क्या हुआ, डायरेक्ट फ़ायदा क्या हुआ बच्चों, वीट की जो वैरायटी थी, जो वीट की वैरायटी थी वो 11 मिलियन टन 1960 में हुआ करती थी हर साल। क्या हो गई, बढ़ाकर इनके इसकी वजह से 75 मिलियन टन। यार बहुत होता है, आप देख रहे हो, 7 गुना कोई चीज़ बढ़ जाना, 7 गुने से ज़्यादा, 7 टाइम्स से भी ज़्यादा, ये अपने आप में बड़ा अचीवमेंट है, सिर्फ छोटे से एफर्ट से। राइस की वैरायटी जो 35 मिलियन थी, आपको पता होना चाहिए इंडिया में मेजर फूड रिसोर्सेज, इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड में मेजर फूड रिसोर्स क्या है, हाँ जी, तो ये राइस की ही बात कर रहे हैं, है ना, ठीक, छोटी छोटी चीज़ें हैं। चलो अगली बात करते हैं, छोटी छोटी बातें हैं, अगली बात करते हैं। तो 85 मिलियन टन तक ये चीज़ें पहुंच गई, 85 मिलियन तक ये चीज़ें पहुंच गई। कुछ हाई वैरायटीज ऑफ वीट की बातें करेंगे, high variety of wheat, Sonalika, Kalyan Sona, ये आपका सिलेबस नहीं है, मत याद करो। सोनारा याद कर सकते हो, ये भी ये वो नहीं है ना, सरबती सोनारा आप याद करो, ये हैं सारे ही, बट आपको जो टिक किया बस उतना याद करो। वीट की हाई वैरायटी, वीट की हाई वैरायटी एक। राइस की बात करें तो I R eight is the high variety, कहां पर बनाया गया? इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है ना, आई आर आर आई कहां पर है? ये फिलीपींस में है, ये आपके एनसीईआरटी का डाटा है, ये आपके एनसीईआरटी का डाटा है। बहुत छोटी सी बातें हैं, सिंपल फॉर्म में हैं चीजें, समझेंगे। टाइच्यू नेटिव वन, ये भी आपके एनसीईआरटी की बातें कर रहे हैं, है ना। टाइच्यू नेटिव वन, छोटी छोटी बातें हैं, ताइवान में बनाई गई, देख रहे हो, कुछ डायग्राम्स भी हैं यहाँ पर। इंडिया में 1966 में वही आफ्टर ग्रीन रेवोल्यूशन इसको इंट्रोड्यूस किया गया प्रॉपर तरीके से, ताकि इंडिया में भी ये चीज़ें बढ़ सकें। बातें समझ में आ रही हैं, बातें थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही। किसी बच्चे को अभी तक कुछ पूछना है?
चलो परफेक्ट, बहुत बढ़िया। ये देख रहे हो जया रत्ना, ये दो वैरायटीज इंडिया की थी ना। आपसे कोई पूछे high variety of rice, Jaya Ratna याद रख लेंगे। रत्ना ऐसी दिखती थी, जया वैसे दिखती थी। वो जया रत्ना वो वाला अलग है, वॉशिंग पाउडर निरमा, सबकी पसंद निरमा, हेमा पुष्पा जया और है ना पता नहीं क्या रत्ना था, पता नहीं, बट यहाँ पर जया रत्ना इज डिफरेंट। जया और रत्ना चावल हैं, याद रखेंगे, है ना। कल को तुमको कोई जया और रत्ना मिले, कोई भी मिल जाए दोनों में से, या दोनों साथ साथ में भी मिल जाए, तो पूछना अरे चावल से इंसान कब बनी, हमने तो तुम्हें किताबों में पढ़ा है, तुम काफ़ी फेमस हो गए, क्यों भाई? तो तुम तो चावल थी पिछले जन्म में, अब किसी ने चबा कर तुमको इंसान बना दिया। फिलहाल अगली बात करते हैं, तो बातों को समझेंगे ना, जब बातों को समझेंगे, छोटी छोटी बातें हैं। तो Jaya Ratna is the Indian varieties of rice, याद रखेंगे। कोई कंफ्यूजन किसी बच्चे को अभी तक, किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन? हाँ या ना? हाँ जी, किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन? चलो अगली बात करते हैं। कहानी में हम शुगर केन की बात करते हैं तो सैक्रम बारबेरी की बात कर रहे हैं, नॉर्थ वैरायटी, और इसके पास पुअर शुगर कंटेंट है, दुबला पतला, है ना। बट जैसे ही हम सैक्रम ऑफिसिनेरम की बात करते हैं, south Indian variety, high variety, देख रहे हो मोटे मोटे थिक स्टेम, इंटरनोड्स इसमें कम हैं, नोड्स ज़्यादा हैं, है ना। नॉर्थ इंडिया में ग्रो नहीं कर पाता, बट इनको आपस में क्रॉस करा दें तो वी विल इजीली फाइंड एक वैरायटी जो कि दोनों जगहों पर ग्रो कर सकते हैं, और इस तरह से हम शुगर केन की भी वैरायटी को बढ़ा सकते हैं। देख रहे हो आपने गन्ने के खेत देखे सिस्टमेटिक फॉर्म में। माइलेट्स में भी आपको बहुत से नई वैरायटीज मिलेंगी, और माइलेट्स में क्या मॉडिफिकेशन किया, they are resistant to what, water stress. पानी कम भी दोगे तब भी काम चल जाएगा, है ना, पानी कम दोगे तब भी काम बिल्कुल तरीके से चल जाएगा। कहानियों में कोई दिक्कत किसी बच्चे को? तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। अब जैसे पैथोजेंस वगैरह लगते हैं, इन सबसे वो रेजिस्टेंट होता है खुद से ही, है ना, पैथोजन से रेजिस्टेंट होता है। ये अलग अलग डिजीज़ हैं जो आपको एक बार समझ लेनी चाहिए। जैसे रस्ट डिजीज़ में बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ा है, है ना, पक्सीनिया वीट में लगती है, ब्राउन रस्ट ऑफ वीट। पूछेंगे brown rust of wheat is caused by, है ना, एक छोटा सा क्वेश्चन, राइट। रस्ट डिजीज में, है ना, कोलेटोट्राइकम की बात करें, शुगर केन के अंदर रेड रॉट कॉज करता है। डाटा है और ये इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस के लिए, सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत छोटी छोटी बात है। Late blight of potato fungal disease के फॉर्म में, है ना, फाइटोफ्थोरा की बात कर रहे हैं, पूरे पूरे पोटैटो की ऐसी की तैसी कर देते हैं, और ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। बैक्टीरियल डिजीज में ये आपके एनसीईआरटी का डाटा है, सिट्रस कैंकर। वायरल में टोबैको मोज़ेक वायरस एनसीईआरटी है, है ना। नेमाटोडा में, है ना, पोटैटो सिस्ट की बातें कर रहे हैं ना, पैलिडा वगैरह की वजह से कॉज होता है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। हम क्या करेंगे, Development of disease in a plant depend, है ना, तीन चीज़ों पर डिपेंड करता है, होस्ट जीनोटाइप, पैथोजन का जीनोटाइप, किस तरह का एनवायरनमेंट है, और वो आपस में एक दूसरे पर डिपेंड कर रहा होता है कि भाई मान लो कोई जगह है ऐसी जहाँ पानी बहुत ज़्यादा है, गर्मी है, इन्फेक्शन लगेगा ही लगेगा, उसको वाटर भी मिल रहा है, ह्यूमिडिटी भी मिल रही है, अच्छी चीज़ें मिल रही हैं, तो ऑटोमेटिकली फंगल डिजीज़ वहाँ ज़्यादा लगेंगी। तो बेसिक कुछ नॉर्मल चीज़ें होती हैं जो हमें समझ में आनी चाहिए। अच्छा, इस बात को समझना, चाहे वो हाइब्रिडाइजेशन से करें, भाई म्यूटेशन मतलब एक नई वैरायटी बनानी है तो what we have to do is हम हाइब्रिडाइजेशन से करें, दो प्लांट को लिया क्रॉस करवा दिया। एक नया मेथड निकाला इन लोगों ने, म्यूटेशन ब्रीडिंग। मेरे, मेरे जो biology के टीचर हुआ करते थे डॉक्टर बी के झा, बिहार के थे, दरभंगा के, बहुत बेहतरीन biology पढ़ाते थे और वो मतलब बड़े मतलब उनकी टोन बड़ी अच्छी थी और बहुत ब्रिलियंट पर्सन थे। डॉक्टर मतलब पीएचडी कर रखी थी। पीएचडी का उनका टॉपिक यही म्यूटेशनल ब्रीडिंग था। उनका टॉपिक था effect of gamma rays on brinjal, और उन्होंने गामा रेडिएशंस ब्रिंजल के उस पर दिए, सीड पर दिए, बार बार दिए, बार बार दिए। अलग अलग कुछ एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, वो लगभग चार पाँच साल चलते हैं ऐसे एक्सपेरिमेंट। फिर फाइनल उन्होंने बड़े साइज का ब्रिंजल बनाया। मार्केट में बड़े साइज के अगर आप ब्रिंजल देखते हैं कहीं ना कहीं से उनकी वजह से है, अदरवाइज ब्रिंजल तो छोटे भी आते हैं मार्केट में, जो बोलते हैं ना देसी ब्रिंजल, और बड़े साइज के ब्रिंजल आते हैं। उन्होंने कुछ उसके जेनेटिक चेंजेस किए उस गामा रेज की वजह से, उसकी वजह से उसमें म्यूटेशन आया, तो उसका साइज जो छोटा था वो साइज डिफ्रेंशिएट करता जा रहा है। बिल्कुल वैसे है ना, जैसे आप यूं समझ लें कि हमारी बॉडी में भी कई बार कुछ लोग बहुत लंबे होते हैं ग्रोथ हार्मोन की वजह से, तो कुछ ऐसे चेंजेस किए, बिल्कुल लिमिटेड गामा रेज कहाँ पर डालना है वो सब की रिसर्च होती है। इस सबको हम क्या बोलते हैं, म्यूटेशनल ब्रीडिंग। वर्ड क्या यूज किया है? तो हाइब्रिडाइजेशन वाला तो आपको पता है कि एक सेलेक्टेड प्लांट लिया है ना, उसको इवेल्युएट किया, फिर टेस्टिंग की, फिर रिलीज किया। These are the step of hybridization, है ना। पहला, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप। हमने फाइनली टेस्टिंग की और नई वैरायटी रिलीज कर दी कि हाँ जी हाई वैरायटी है, हमने हाई वैरायटी से ही बनाई है। दो हाई वैरायटी ली, पहले तो उसको सेलेक्ट करेंगे ना, सिलेक्शन। सिलेक्शन के बाद उस हाई वैरायटी को आपस में क्रॉस किया, क्रॉस करने के बाद मतलब सिलेक्शन और इवैल्यूएशन के बाद उसको टेस्ट किया, सच में इसके प्रोडक्ट बार बार अच्छे आ रहे हैं, अब उसी के वो बार बार क्रॉस करवा के नई वैरायटी निकाल। तो ये स्टेप है। अब आप देखो यहाँ पर अलग अलग हाइब्रिडाइज्ड वैरायटी बनाई गई, और ये आपके एनसीईआरटी का डाटा है, है ना। मैं लिख रहा हूँ वेरी इंपॉर्टेंट, मैं क्या लिख रहा हूँ यहाँ पर बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको जरूर याद करना। जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, वीट की हाई वैरायटी का नाम बताएं, that is Himgiri of course. किससे रेजिस्ट है, किससे रेजिस्टेंस इसके अंदर है, आपको लिखना पड़ेगा लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट और हिल बंट डिजीज, इन दोनों से ही ये रेजिस्टेंट। छोटी छोटी बातें।
ब्रासिका में पूसा स्वर्णिम हाई वैरायटी का नाम किससे रेजिस्टेंट है? वाइट रस्ट से। कॉलीफ्लावर पूसा सुब्रा और Pusa snowball K one, black rot and curl blight, है ना, ये दोनों ही चीजें आपको याद रखनी होंगी। काउपी में पूसा कोमल, बात समझ पा रहे हो? पूसा कोमल, छोटी छोटी बातें हैं, आपको बस याद रखना है, ठीक है ना। Pusa Komal is resistant to bacterial blight. मुझे लगता है वहां के जो साइंटिस्ट है ना, दिल्ली में आईसीआर जगह है, मतलब Indian Council of Agriculture Research Institute, तो ये जो आईसीआर है ना, वहां पर आ, जो वो जगह का नाम है पूसा, पूसा इंस्टीट्यूट भी बोलते हैं, एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट। तो वहाँ पर जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने अपने, मुझे मुझे लगता है अपने घर वाले जो जितने भी है ना, जैसे कि कोई अपने बिटिया को खुश करने के लिए वैरायटी का नाम ही रख दिया पूसा कोमल, कोई अपने नाम पे तो रखता नहीं, वरना तो देखो आप जितने भी, मैंने जितने भी देखे हैं, मतलब अब इसको अदरवाइज नहीं लेंगे, बड़ा नॉर्मल फॉर्म में, क्योंकि मैं खुद एग्रीकल्चर फील्ड से हूँ, मैं एनडीआरआई से हूँ, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, यहीं करनाल में है पास में। तो मैंने एक छोटी सी चीज़ देखी हमेशा, जितने भी ये साइंटिस्ट हैं और दिल्ली में हैं या यूपी में, मतलब उनके नाम बड़े खतरनाक से होते हैं। Professor Jagdamba Prasad, professor doctor Jagdamba Prasad, मतलब एकदम खतरनाक सा डॉक्टर, मतलब कुछ नाम बता रहा हूँ और ये ओरिजिनल नाम है जिनके साथ मैंने काम किया, और ये तुम इनमें सिमिलरिटीज देखना ध्यान से। प्रोफेसर त्रिलोकी प्रसाद, त्रिलोकी प्रसाद है ना, मतलब एकदम खतरनाक दमदार नाम नहीं होते जिस टाइप में। प्रोफेसर सत्यनारायण वाजपेयी, अजीब अजीब से इतने बड़े बड़े खतरनाक से नाम, नाम ले लो तो पता चल जाए जी पक्का साइंटिस्ट ही है, है ना। प्रोफेसर बालुकेंद्र दत्त झा, बालुकेंद्र दत्त झा है ना, बालुकेंद्र कुमार झा सॉरी, मेरे जो टीचर थे डॉक्टर बी के झा जिनको मैं बोल रहा हूँ, ना, एकदम खतरनाक से, ये नहीं कि छोटे मोटे नाम, डॉक्टर अजय, डॉक्टर पंकज, इस टाइप के छोटे नाम नहीं होते थे ये लोग, बड़े मतलब नाम पैदा होते ही मुझे लगता है इनको पता चल जाता होगा मुझे साइंटिस्ट बनना है, तो why not use that खतरनाक सा नाम। अब अपने नाम पे तो नहीं रख सकते कि एक मेरे पास काउपी की वैरायटी है, प्रोफेसर बालुकेंद्र दत्त झा, पूसा बालुकेंद्र दत्त झा, ऐसा तो नहीं बोल सकते, काफी बड़े बड़े नाम होते थे। नहीं, जैसे शक्तिमान, शक्तिमान का नाम नहीं था पंडित गंगाधर विद्याधर मायाधर ओंकारनाथ शास्त्री, इतना बड़ा नाम, तो अपने बिटिया के नाम पे ही रख दिया ताकि घर वाले भी खुश, बेटी देखो तुम्हारे नाम पे नई वैरायटी बनाई है, बिटिया खुश, thank you पापा। <laughs> तो मतलब अलग अलग चीजें थी। चिली में चू, ये यहां पर देखो चिली जो पूसा सदाबहार, सदाबहार, हमेशा बहार है इसमें। सिर्फ ये तो हंसी मजाक की बात हो गई, ये नाम तो आपको याद रखना ही रखना है, वो किससे डिजीज रेजिस्टेंट है ये भी वर्ड आपको स्पेशली याद रखना है, ये भी आपको, है ना, ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। छोटी छोटी बातें। तो मैं बात कर रहा था म्यूटेशन ब्रीडिंग की, और म्यूटेशनल ब्रीडिंग की वजह से हमने कुछ नई चीज़ें डेवलप की, जैसे नहीं अभी मैंने झा सर का बताया अभी, तो इसमें इंड्यूस्ड ब्रीडिंग बोलते हैं ताकि हम इम्प्रूव्ड वैरायटी को डेवलप कर सकें। That is called as mutational breeding. And the best thing is, यहाँ पर समझनी है हम क्या क्या यूज करते हैं। एक्सरे यूज कर सकते हैं, गामा रेज यूज कर सकते हैं, येलो मोज़ेक वायरस रेजिस्टेंट और पाउडरी मिल्ड्यू रेजिस्टेंट हमने प्लांट बना लिए। ऐसी म्यूटेशन की तो उसमें वायरस और बैक्टीरिया लगे ही ना, प्रोडक्शन भी बढ़े, ये भी इनके फायदे हो गए। आप देख रहे हो। अब यहाँ पर जो हमने वैरायटी बनाई वो भिंडी की बनाई, ये येलो मोज़ेक वायरस से रेजिस्टेंट है ये भिंडी, है ना, बातें समझ पा रहे हैं। और इसका नाम क्या रखा, प्रभानी क्रांति। क्या प्रभानी क्रांति? अब क्यों नाम रखा, कौन सी क्रांति ला रही थी, लेकिन हाँ इसका नाम क्या है, प्रभानी क्रांति। प्रभानी क्रांति इस चार ऑप्शन में भिंडी की वैरायटी है और वो भी म्यूटेशनल ब्रीडिंग से बनाई गई है। दूसरा ऑप्शन भिंडी की वैरायटी है, हाइब्रिडाइजेशन से बनाई गई है। ऐसे ऐसे करके चार ऑप्शंस देंगे, आपको क्या लिखना है, option number A, it is a variety of bhindi and ये साइंटिफिक नेम भी याद रख लेना है। Created by, created by how, mutational breeding. छोटी छोटी ये जो प्रभानी क्रांति, it is resistant to yellow mosaic virus, याद रखेंगे। दो तीन चीजें छोटी छोटी एनसीईआरटी में हैं जो आपको टिप्स पर याद रखनी चाहिए। देखो कुछ ये देखो, ये स्टेम सॉफ्लाई है, पूरा पूरा खा जाता है, चबा जाता है। इससे भी मॉडिफिकेशन है। ये क्या करते हैं, वीट अपने अंदर कुछ मॉडिफिकेशन कर लेते हैं, वो अपने अंदर सॉलिड स्टेम डेवलप कर लेते हैं, सॉलिड स्टेम ताकि वो पर उसके अंदर छेद ना कर सके। बायोकेमिकल कुछ मेथड्स क्या होते हैं, नेक्टरलेस कॉटन होता है ताकि अपने आसपास किसी भी तरह का बुलवॉर्म ना आने दे, फिर भी वो घुस जाते हैं, बट ऐसे भी वैरायटीज मॉडिफिकेशंस नेचर में हो रखे हैं। क्वेश्चन क्या आता है कि natural resistance present in plants, तो आपको ये लिखना पड़ेगा। मॉर्फोलॉजिकल इसके अंदर रेजिस्टेंस है कि वो अपने स्टेम को काफी हार्ड बना लेता ताकि सॉफ्ट लाई ना खा पाए। बायोकेमिकल में उसका नेक्टर ही नहीं होता तो काहे को आएगा वो। फिजियोलॉजिकल में क्या होगा, लो नाइट्रोजन कंटेंट, शुगर और हाई एस्पार्टिक एसिड मेज में आता है तो उससे स्टेम बोरर से बचाया जा सकता है, क्योंकि नाइट्रोजन चाहिए उसको मेनली, नाइट्रोजन मिल ही नहीं रहा है, एस्पार्टिक एसिड बड़ा तीखा सा होता है तो उसको क्यों खाएगा। बातें समझ पा रहे हो, छोटी छोटी बात आपको ये चीज़ें याद रखनी होंगी। तीन चार पॉइंट्स हैं। Natural modifications in plant resist from किसी भी पेस्ट या फिर वायरल या बैक्टीरियल डिजीज से या पैथोजन से, तो ये चारों पॉइंट्स आपको प्रॉपरली लिखने पड़ेंगे। कोई दिक्कत नहीं बच्चों, अभी तक, अभी तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मुझे लगता है। परफेक्ट, कहानियां क्लियर हैं।
नाइन थर्टी तक लगभग हम लोग क्लास करने के प्लान में है। पहले खत्म हो जाता है तो वंडरफुल, कोई बात ही नहीं। अगर पहले भी खत्म हो जाता है तो भी कोई बात नहीं होनी चाहिए। अगली बात, अगली चीज को समझेंगे और लास्ट में आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताना है ही है, ठीक है ना। आपको पता ही है एक टेस्ट होने वाला है, राइट। चलो जी अगली बात करेंगे यहाँ पर ना, यहाँ पर कुछ और बातें करेंगे। जब इतनी कहानियां हम समझ पा रहे हैं तो कुछ अच्छी बातें करेंगे, ठीक है। अब ये टेबल तुम्हें याद रखनी होगी। ये कुछ हम लोगों ने हाइब्रिडाइजेशन से bred by these varieties bred by कैसे सिलेक्शन एंड सिंपल उससे। ब्रासिका की बात करते हैं, नाम क्या रखा, पूसा गौरव। किससे अपने आप को रेजिस्टेंट कर रहा है? यहां पर कीड़े का नाम है। अच्छा, यहां पर जो नाम था, अलग अलग नाम जो हम लोगों ने बहुत मजाक उड़ाया था, तो मजाक तो नहीं उड़ाया था, एक नॉर्मल सी उसमें। तो यहाँ अलग अलग फंगल बैक्टीरियल डिजीज हैं, यहाँ डिजीज हैं और यहाँ पर पेस्ट हैं, दोनों को समझना। पेस्ट रेजिस्टेंट प्लांट कौन सा है, आपको चार ऑप्शंस दे देंगे। Which of the following is not a pest resistant plant? बोला पूसा गौरव, पूसा सेम, पूसा सवानी और चौथा ऑप्शन हिमगिरी। तो आपको बताना पड़ेगा yes it is a pest resistant but Himgiri is what? Disease resistant. Himgiri is what? Disease resistant. दोनों में फर्क समझ रहे हो? टेबल तो रटनी पड़ेगी भाई साहब, कोई शॉर्टकट नहीं है। कोई भी ज्ञानी पुरुष या महिला आपको इससे ज्यादा शॉर्टकट नहीं बता सकता, ये तो पढ़ना ही पड़ेगा। पूसा सेम वन और सेम टू, आपको पता है सेम है ना, कहाँ गया? तो सेम वो यूपी वगैरह में तो सेम ही बोलते हैं। पतली सी फ्लैट बीन्स होती हैं, जैसिड्स, एफिड्स और फ्रूट बॉरर से ये बचाता है। इसके अंदर ऐसे मॉडिफिकेशंस हुए हैं। भिंडी के अंदर पूसा सवानी, वो वाला म्यूटेशनल ब्रीडिंग है, ये सिंपल पेस्ट रेजिस्टेंट भिंडी है। नाम क्या है? पूसा सवानी, और दूसरे का नाम क्या है? पूसा ए फोर। नाम तो रटना ही पड़ेगा, ठीक। Shoot and fruit borers, fruit and shoot borers की बात करें। Plant breeding for food quality improvement, plant breeding for what? Food quality improvement. कहानी को ध्यान से समझो। तो अब यहां पर समझना ये होगा, है ना, यहां को समझना ये होगा कि ब्रीडिंग फॉर क्रॉप की जब हम बातें कर रहे हैं यहां पर, ये फाइनली हम क्या करते हैं, एक वर्ड आता है बायोफोर्टिफिकेशन। कृपया इस शब्द को बच्चों बड़े ही ध्यान से समझें। आप मान लो चावल खा रहे हो, मेरी बात को समझना, आप अगर चावल खा रहे हो, राइस, इससे आपको मिलता है स्टार्च।
एक चीज को खाकर एक ही चीज मिले, क्या ये अच्छी बात है? हम साइंटिस्ट हैं अगर, तो हम क्या करेंगे, कुछ चेंजेस ले आएंगे जेनेटिक से, है ना, और इसके अंदर हम एक जीन डाल देंगे जो बीटा कैरोटीन बनाएगी, उसको हम बोल रहे हैं विटामिन ए। तो अब चावल को खाकर दो दो फायदा हुआ। नॉर्मल चावल आपको ऐसा दिखता है और बीटा कैरोटीन डालने पर वो येलो हो जाता है, क्योंकि वो येलो है, now it is called as, और विटामिन कंटेंट रिच है, now this is known as golden rice. तो मार्केट में जाओ और आपको येलो चावल मिलने लगे, मार्केट में जाओ और आपको येलो चावल मिले, इसका मतलब ये नहीं कि हल्दी लगी हुई है उसमें, केस हो जाएगा ऐसे झूठ मूठ का बेचेगा, प्रॉपर उसको देखकर समझ में आता है कई चीजें। तो चावल तो है ही है, स्टार्च तो मिलेगा, साथ में अब विटामिन भी मिलेगा। परचेज this thing, ये ज़्यादा अच्छा है। किसी भी प्लांट चीज़ में न्यूट्रिशनल क्वालिटी बढ़ा देना, अपने desired nutritional quality is called as biofortification. खाया वही लेकिन दो दो फायदे हो, ठीक है ना। आजकल एक, एक आता है डीएनए वैक्सीन, है ना, एडिबल वैक्सीन, ऐसे नाम होते हैं। क्या ये आपका सिलेबस नहीं है, ऐसे ही बता रहा हूँ, हायर क्लासेस में अगर कभी पढ़ोगे तो। एडिबल वैक्सीन क्या होती है? एडिबल वैक्सीन आपने बनाना में वो जीन डाल दी जो वैक्सीन मतलब हेपेटाइटिस बी से रेजिस्टेंट जो आपको बनाती है। जैसे ही वो बनाना केला खाया आपने, वो डिजीज, वो वैक्सीन वाली जो चीज़ें थी वो भी चली गई, आपको थोड़ा सा हल्का फीवर आएगा और आप टनाटन एकदम वैक्सीनेटेड हो जाओ। केले का तो मिल ही रहा है डोज आपको, साथ में आपको वैक्सीन वाली डोज भी मिल रही है, एडिबल वैक्सीन। तो this is termed as biofortification. किसी भी चीज़ में जब आप मिनरल का कंटेंट बढ़ा दो, प्रोटीन का कंटेंट बढ़ा दो, विटामिन का कंटेंट बढ़ा दो, and it is more healthier, fat का कंटेंट बढ़ा दो, ये सब चीज़ें कलेक्टिवली कॉल्ड एज बायोफोर्टिफिकेशन, है ना, कंटेंट क्वालिटी वगैरह के फॉर्म में। एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, मेज का ये हाइब्रिड है, यहाँ पर एक डायग्राम दिया हुआ है, इसके पास अमाइनो एसिड लाइसिन और ट्रिप्टोफैन का अमाउंट पहले के कंपेयर में ज़्यादा है। छोटे छोटे एग्जाम्पल्स, इनफैक्ट ध्यान से समझना, एटलस 66 में बहुत ज़्यादा प्रोटीन का अमाउंट है, ठीक है। एटलस 66 किसकी वैरायटी है, कृपया याद रखें, वीट की वैरायटी है। क्यों फेमस है? क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन का कंटेंट बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना। छोटी छोटी चीज़ों को टिप्स पर याद करेंगे, ठीक। किसने बनाया? IARI, Indian agriculture research institute, कहाँ पर है? दिल्ली में। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ, बातें समझ पा रहे हैं। इसी को आप पूसा इंस्टीट्यूट भी बोलते हो, ठीक है। अब इस, इन्होंने बहुत सी चीजें बनाई, जैसे विटामिन ए रिच क्या बनाया, carrot, pumpkin, spinach. Vitamin C rich क्या बनाया, गॉड्स बनाए, बिटर गॉर्ड, करेला बोलते हो ना शायद तो, बथुआ, टोमेटो, मस्टर्ड। आयरन रिच और कैल्शियम रिच क्या बनाया, स्पिनच और बथुआ बनाया।
During the process of biofortification R A I develop, I A R I develop किया, Indian agriculture research institute develop bathua which is rich in, कल को क्वेश्चन आ जाए तो यहीं से समझ जाना कि bathua is rich in what. आपको ये समझना पड़ेगा, तुम्हारे एनसीईआरटी में लिखा भी जा, देख लो, vitamin C, iron and calcium. And fourth option देखो, एक में दिया विटामिन सी, दूसरे में आयरन एंड कैल्शियम, तीसरे ऑप्शन में क्या, बोथ, फोर्थ ऑप्शन में कुछ और भी चिपका दिया। आपको बस समझ में आना चाहिए कि कहानियां क्या। प्रोटीन एनरिच्ड बीन्स बनाए इन्होंने, नाम नहीं दिया उसका, साइंटिफिक नेम नहीं दिया, बट आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। छोटी छोटी बातें हैं जो आपको टिप्स पर याद होनी चाहिए, है ना। तो मुझे लगता है हम लोगों ने लगभग पचास बावन मिनट अभी तक बिताए हैं अपने साथ में, साथ में हम जो डिस्कशन कर रहे हैं। Why not discuss another topic, last topic और एक अच्छे से समझ लेते हैं। टिश्यू कल्चर वाला टॉपिक है, और टिश्यू कल्चर को हम लैब में प्लांट को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, एक से दो, दो से चार, अभी बताया था ना प्लांट ब्रीडिंग वाली जो चीज़ें थी। ओरिजिनली वो टिश्यू कल्चर या फिर प्लांट प्रोपगेशन भी बोलते हैं उसके लिए, वर्ड क्या यूज करते हैं, सीडलेस प्लांट है या रेयर प्लांट है, उनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, क्योंकि प्लांट के अंदर अगर हम कुछ नई वैरायटी बनानी होती है तो बहुत से माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस पर वर्क करते हैं। बट एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, इसको हम बोलते हैं single cell protein. Single cell protein कई, देखो इस बात को समझना, एक चीनी मिल है, सपोज इमेजिन करेंगे एक चीनी मिल है, घर नहीं है मतलब चीनी मिल मान लो। अच्छा, चीनी मिल में जो भी मशीन वगैरह है वहां से जो शुगर मतलब गन्ने को डालते हैं, उसमें से कंटेंट निकालते हैं, फिर उसको शुगर में कन्वर्ट करते हैं, मल्टीपल उसमें चीज़ें होती हैं। अब कहानी समझो, यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। ये जो कहानियाँ चल रही हैं यहाँ पर, ये जो कहानियाँ चल रही हैं सिंपल फॉर्म में, इसमें से जो खराब चीज़ें निकली, पॉल्यूटेड, आपने कर, आप तुम्हें से कोई चीनी मिल गया है आसपास में या चीनी मिल के अगल बगल से गुजरा है, ये खतरनाक बदबूदार स्मेल आती है, बहुत बदबूदार स्मेल आती है अगर किसी ने देखा हो तो। इसका जो भी बचा कुचा है सिस्टम बहुत बदबूदार, उसको एक्स्ट्रा फेंक दिया जाता है और आसपास के नालों में या जगहों में वो इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि वो शुगर है तो शुगर में ज़्यादा चीज़ें, मतलब जब वो सड़ेंगी तो और बदबूदार होंगी, इस बात को भी समझेंगे। हम क्या करते हैं कि उस कंटेंट को उठा लेते हैं, जो भी ऐसी गंदगी है इसका, है ना, ठीक है। कई बच्चे वैष्णवी बोल रही हाँ सर, यस सर, ठीक है।
है ना, ध्यान से समझना। तो यहाँ से जब भी चीज़ें निकल कर आई उसको हमने उठा लिया, तो दैट इज पोल्यूटेड वाटर हुआ ना भाई, शुगर मिल की सफाई वफाई करते हुए, और या इसका जो भी रॉ प्रोडक्ट बाई प्रोडक्ट निकल कर आया वो भी हमने इसको जो उन्होंने फेंक दिया उसको हमने उठा लिया इन द नेम ऑफ सफाई, बट एक्चुअली वो हमें फ्री का माल मिल गया। अब समझो, हम लैब में गए और ऐसे बहुत से बैक्टीरिया हैं, बहुत से ईस्ट हैं, बहुत से एल्गी हैं, उनको क्या किया, पेट्री प्लेट में ये जो गंदगी है यहाँ पर डाल दी और इसके ऊपर बैक्टीरिया डाल दिया। बैक्टीरिया के तो मजे हो गए, बैक्टीरिया को तो ऐसा है नहीं कि उसको डिजीज हो जाएगी, उसको कफ कोल्ड हो जाएगा इतनी गंदगी खा खा पी कर। वो क्या करेगा इसको, क्योंकि इसके पास बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन है भाई, शुगर का बाई प्रोडक्ट है ना, जो गन्ना है उसका बाई प्रोडक्ट है, उसमें से जो निकला, इसको एज ए फूड यूटिलाइज कर लेगा। और इस बैक्टीरिया की खास बात क्या थी कि they have ability to produce more and more protein, क्योंकि ये एल्गी है, ईस्ट है, बैक्टीरिया है और वो यूनिसेलुलर है और बहुत ज़्यादा प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं, and that's why they are collectively known as ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो रॉ मटेरियल के फॉर्म में कुछ भी खा लें बट दे प्रोड्यूस बहुत ज़्यादा protein, they are called as single cell protein. What is S C P? Single cell protein. Tips पर चीज़ों को याद रखेंगे, मज़ा आएगा। काम की बात ये, मेथेलोफाइलस एक बैक्टीरिया है, बड़ा सा नाम है मेथेलोफाइलस। काम की बात देखो, 250 ग्राम मेथेलोफाइलस बैक्टीरिया कितना एक दिन में प्रोटीन प्रोड्यूस कर सकता है पता है? 25 टन। काम का चीज है कि नहीं? तुमको पता है जो मार्केट में डब्बा आता है प्रोटीन का, जो लोग जिम वाले खाते हैं, यही बनाता है। इस बात को समझना है, अदरवाइज तुमको लगता है वो प्रोटीन कहाँ से आता है, हवा हवाई कहाँ से निकालते हैं, दूध से निकालते हैं। पागल हो जाएंगे इतना दूध खरीदते खरीदते, क्योंकि आपको पता होना चाहिए 2-4 ग्राम ही प्रोटीन निकलता है एक लीटर से, 2 ग्राम, और तो 1 किलो का डब्बा होता है, इमेजिन करो कितना दूध लग जाएगा उनको। बहुत सी चीज़ें हैं, तो ये बैक्टीरियाज बनाते हैं और ये इसमें कोई मतलब वो नहीं है। हाँ, कई बार फालतू की चीज़ें उसमें मिला देते हैं, वो एक अलग गलत चीज़ है। अब सिंगल सेल प्रोटीन में क्या हुआ, जो कर्ड है, वे है, उसमें CO2 निकाल रहे हैं, उसको एल्गी यूज कर लेती है अपने प्लांट प्रोडक्शन, मतलब फर्दर प्रोडक्शन के लिए, ताकि वो प्रोटीन बना सके। वेस्ट वाटर जो पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट है उसको यूज कर लिया किसने, ब्लू ग्रीन एल्गी ने। हर एक पॉल्यूशन को ये यूज करके उसका यूटिलाइजेशन, CO2 निकला उसको एल्गी ने यूज कर लिया अपने फोटोसिंथेसिस के लिए। Saw dust and paddy straw fungus use कर लेते हैं। यहाँ पर जो ना ये छोटी छोटी चीजें होती हैं, फंगस बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। मतलब हर एक का बाई प्रोडक्ट जो निकला, वेस्ट प्रोडक्ट निकला, उसको इन्होंने यूटिलाइज किया और इन्होंने बहुत ढेर सारा प्रोटीन बनाया। जैसे स्पायरुलिना की बात करें, ये एक साइनोबैक्टीरिया है। मेथोलोफाइलस की अभी बात की थी हम लोगों ने, 250 ग्राम 25 टन बनाता है एक दिन में। उसी तरह कैंडिडा की बात कर रहे हैं, ये एक ईस्ट है, और फिलामेंटस फंजाई में फ्यूसेरियम। ये जो चार एग्जाम्पल्स हैं, आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, write down one name of yeast, which are the following yeast produce maximum protein, तो you have to write this Candida. क्या कैंडिडा का नाम लिखना पड़ेगा। Write down one bacterial name which are the following will produce 25 ton in a day, पूछा जाएगा तो आपसे बोले, आप बोलोगे क्या, इसकी मेथलोफाइलस की बात करोगे। आपसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, बहुत सिंपल लैंग्वेज में चीज़ों को, आसान लैंग्वेज में चीज़ों को करना, ठीक। बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, मुझे लगता है पॉसिबिलिटीज बनती जाएंगी और तुम लगकर करते जाओगे। ना फायदा क्या है, आप डब्बा वाला प्रोटीन खाते हो, यहीं से तो बनता है, इसकी पूरी इंडस्ट्री है बड़ी बड़ी। तो protein supply to the diet एक इंपॉर्टेंट चीज, they provide what protein supply to the diet, very important. Reduce the dependence on agriculture, ये भी बात याद रखनी, what they reduce the dependence on agriculture. आप एग्रीकल्चर से कितना प्रोटीन निकालोगे भाई साहब, समझ पा रहे हो मेरी बात? इन्वायरमेंट के पोल्यूशन को, जो भी पोल्यूटेड एरिया था वहां का पोल्यूशन तो हम इकट्ठा कर लाए, इनके खाने के लिए पॉल्यूशन को भी रिड्यूस कर रहे हैं, ठीक। साथ साथ में इस बात को समझना, इन इंडस्ट्रियल जो इफ्लुएंट्स था उसको प्रॉपरली यूज कर रहे हैं, तो कॉस्ट इफेक्टिव भी है भाई, पॉल्यूशन इकट्ठा करने का रॉ मटेरियल तो इनको फ्री में मिल गया, समझ रहे हो, और जो बनाया उसको बेचा अलग से, तो मल्टीपल फायदा, कॉस्ट इफेक्टिव है ये। और किसी भी तरह के वेदर पर डिपेंड नहीं कीजिए प्लांट को ग्रो करना है, हमें इस पर छिड़काव डालना, ये तो खुद ही बैक्टीरिया है, किससे बचाना इनको, तो कोई इन्वायरमेंट पर किसी तरह की डिपेंडेंसी नहीं है। याद रखेंगे, छोटी सी चीज सिंगल सेल प्रोटीन बता दी। अगली बात करते हैं जिस पर हमने शुरुआत की थी, प्लांट टिश्यू कल्चर, है ना, छोटे एरिया में, है ना, छोटे आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियल मीडियम में प्लांट को ग्रो करना, एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में, देख रहे हो ऐसे छोटे छोटे जार हैं और इसके अंदर आप प्लांट ग्रो कर रहे हो, राइट। और प्लांट पार्ट जिससे हम इस चीज को ग्रो कर रहे हैं उसको बोलते हैं एक्स प्लांट। उसको क्या बोलते हैं? X plant. वेरी इंपॉर्टेंट छोटी सी बात। Capacity to generate a complete plant, उसको हम क्या बोलते हैं? Cellular totipotency. आप प्लांट का एक छोटा सा पार्ट लो, छोटा सा टुकड़ा लो, and they will develop into new plant. They will develop into what? Complete new plant. And this prop-, property of plant is known as cellular totipotency. Word क्या यूज किया? टोटीपोटेंसी। एक सेल से ही सारी सेल्स का बन जाना, this property is known as totipotency. आप जो एनिमल में रीजनरेशन वर्ड यूज करते हो ना, उसी का ही दूसरा नाम यहाँ पर टोटीपोटेंसी वर्ड यूज करेंगे। कभी-कभी एनिमल में टोटीपोटेंसी को यूज किया जाता है जब क्लोन बनाए जाते थे ना, जो है जैसे डॉली शीप ये सब बनी थी ना, क्लोन बने थे, तो वहां पर टोटीपोटेंसी वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है।
तो ये साइंटिस्ट थे, है ना, हर्बर्ट, ये हार्बर लैंड की बात कर रहे हैं, हार्बर लैंड की बात कर रहे हैं। इन्होंने सबसे पहले कुछ सिंपल न्यूट्रिएंट मीडियम पर प्लांट ग्रो किया था और उसमें उन्होंने कुछ कुछ हार्मोन्स भी डाले थे, जैसे ऑक्सिन, साइटोकाइनिन। इसको डालने पर बहुत फर्क पड़ता है प्लांट की ग्रोथ में, है ना। जिबरेलिक एसिड, मतलब जो भी आपके वो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स हैं वो यूज किए जाते हैं। अभी डिपेंड्स करता, डिपेंड करता है कि कैलस कल्चर है। What is callus? एक पेट्री प्लेट लिया, उसमें छोटा सा एक्स प्लांट डाल दिया। एक्स प्लांट क्या हुआ? सीड, सीड से निकला प्लेम्यूल, सीड से निकला प्लेम्यूल, और उसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया। एक टुकड़े को क्या बोलते हैं? एक्स प्लांट, याद रखेंगे। दैट्स वाई ये plant tissue culture is also known as explant culture. अच्छा, ये जब डिवाइड करना शुरू कर रहा है, ये जब डिवाइड करना शुरू कर रहा है, ध्यान से सुनना, तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे, डिवाइड करते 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 बहुत ज्यादा करके, now it is called as क्या? Callus. Undifferentiated plant mass, cell mass is known as callus. बस उसी के लिए वर्ड यूज किया कैलस। अब ये डिपेंड करता है किससे बना रहा है, है ना, किससे बना रहे हैं, मेरिस्टेमेटिक है, एंथर से बना रहे हैं, multiple sorry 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 multiple options are there. Root से बना रहे हैं, शूट से बना रहे हैं, ओव्यूल से बना रहे हैं, एंथर को कल्चर कर रहे हैं, किसको कल्चर कर रहे हैं, इस पर डिपेंडेंसी बढ़ जाएगी, इस पर डिपेंडेंसी बढ़ जाएगी। बातें समझ में आ रही है ना, कहानियां थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही है। अब इस कहानियों को अगर आप समझ पा रहे हो तो they will form a undifferentiated cell. Callus is irregular, unorganised and undifferentiated mass of dividing cells. जैसे नहीं कैंसर होता है, ट्यूमरस सेल, वैसे ये भी होता है। और इसको हमेशा अगार अगार मीडिया में हम डालते हैं कैलस फॉर्मेशन के लिए। अगार मीडिया आपको पता है ना, वो जो जेल फॉर्म में चीज़ें होती हैं। कुछ केमिकल भी डालते हैं, कुछ प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स भी डालते हैं, जैसे टू फोर डी, है ना, छोटी छोटी चीज़ें हैं। या साइटोकाइनिन में बी ए पी डाल देते हैं, फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए इसकी, टू फोर डी की फुल फॉर्म समझ में आनी चाहिए। दोनों ही ग्रोथ रेगुलेटर्स हैं और इसको दो तीन वीक में हम पूरे प्लांट में ग्रो कर पाते हैं ना। पहले तो हमने पेट्री प्लेट में लिया, फिर उसको फाइनली उसको लैंड पर लगा दिया। जब वो ग्रो कर गए प्लांट में तो फिर हमने उसको लैंड पर प्रॉपरली लगा दिया। तो इस तरह से हम मल्टीपल देखो आप यहाँ पर एक लैब में काम चल रहा है, तो यहाँ पर एक हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है हिसार में, और वहाँ पर ये सब काम बहुत अच्छे से होता है और इस पर मैंने काम भी किया है। I will show show you some डायग्राम जो मेरी फ़ोटोज़ हैं यहाँ लैब में काम करने वाली, तो वो आपको मैं दिखाऊंगा। काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग है, शायद कल वाले लेक्चर्स में लेकर आऊँ तो। बट मेहनत करते रहो, समझते रहो, पॉसिबिलिटीज़ बन जाती हैं। तो लैब में इस तरह से इसको प्लांट को ग्रो करते हैं, ऐसे छोटे छोटे, ये पूरी तरह से एयर कंडीशन प्लांट होता है। मेरे फेसबुक अकाउंट पे जाओगे तो तुमको मेरी पुरानी फ़ोटोज़ मिल जाएंगी, अगर कोई बच्चा मुझसे कनेक्टेड है। काफ़ी बच्चे हैं भी हालांकि। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आनी चाहिए। कंप्लीट प्लांट बनाते हैं और प्लांट को ग्रो करते हैं। इससे क्या होता है, कम एरिया में, कम एरिया में हम ज़्यादा प्लांट जल्दी से बना लेते हैं। क्या क्या करते हैं शुरुआत में, इनिशिएशन ऑफ कल्चर, फिर पहले उसमें शूट फॉर्मेशन करवाएंगे, फिर रूट फॉर्मेशन कराएंगे, फिर उसको ज़मीन में लगा देंगे, डायरेक्ट ट्रांसप्लांटेशन। ठीक, फायदा क्या हुआ, इससे जल्दी जल्दी रैपिड मल्टीप्लिकेशन ऑफ प्लांट होता है। क्या बोल रहे हैं बच्चों, rapid multiplication of plant. Large number of plantlet produce हो सकते हैं बहुत जल्द जल्दी से time. Plant can produce throughout the year. सबसे अच्छी चीज, कोई हमें इस ईयर की जरूरत नहीं, क्योंकि हम वैसा ही टेम्परेचर उस जगह पर बना देते हैं, और स्पेस बहुत कम जरूरी होता है, लेस स्पेस इज रिक्वायर्ड। बस आप फायदे समझ ही पा रहे हैं। No seasonal dependency on seed germination. Seedless plant को भी आप ग्रो कर सकते हो, ये सब फायदे हैं। In fact genetically similar plant, कोई वेरिएशन तो है नहीं कि उसका पॉलन ग्रेन उसका ये करवाया, एक ही के एक्स प्लांट काट काट कर काट काट कर नया प्लांट नया प्लांट नया प्लांट मल्टीपल टाइम्स हम बना सकते हैं। देख रहे हो ना? सबसे अच्छी चीज दे आर, ये ये लाइन आपके NEET में पूछी जाएगी, फ्री फ्रॉम वायरसेस। क्यों? क्योंकि आपने आर्टिफिशियली बनाया, उसमें किसी तरह का वायरस नहीं लगेगा, है ना। और कभी कभी तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज होती है, आप ध्यान से देखोगे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझाना चाह रहा हूं, ध्यान से सुनना। इन्होंने आ, जो पोटैटो है और टोमेटो है, पोटैटो और टोमेटो, इन दोनों को के सेल्स को लिया, है ना, इसके सेल्स को लिया, इसमें एक केमिकल डाला पॉलीएथाइलिन ग्लाइकॉल। क्या केमिकल डाला? पॉलीएथाइलिन ग्लाइकॉल, और दोनों को आपस में फ्यूज करवा दिया। तो एक ही सेल के अंदर दो दो प्रॉपर्टीज हो गई, और जब ग्रो किया तो निकल कर ये आया, नीचे रू ये आलू उग रहे हैं, ऊपर टमाटर उग रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं दिखता था, बट हाँ थोड़ी सी मॉडिफिकेशन थी उसमें। और इसके लिए उन्होंने क्या बोला, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। उससे जो नया बनाया उसको बोला पोमैटो। तो pomato is somatic hybridised plant. हालांकि मार्केट में नहीं आ पाया, उसके कुछ प्रॉब्लम्स थी। तो ये पॉलीएथाइलिन ग्लाइकोल डालते थे उसके अंदर, ये वर्ड याद कर लो। साथ में सोडियम नाइट्रेट आप एडिशनल लिख सकते हो, बट ये एनसीईआरटी में लिखा है पेग। और इससे क्या हुआ, बाहर की वॉल और मेम्ब्रेन डिसॉल्व हो गई, उसको आपस में फ्यूज करवाया और काम बन गया, ठीक है ना। तो हाइब्रिडाइज्ड सेल निकल कर आया, देख रहे हो। प्लांट सेल का प्रोटोप्लाज्म लिया, पेरेंट ए का पेरेंट बी का आपस में पेग लगाया, सेल फ्यूज हुआ, फिर न्यूक्लियस फ्यूज हुआ, कैरियो है ना, गैमी। फिर सोमैटिक हाइब्रिडाइज सेल बना, उसका कैलस बनाया और उसको न्यू प्लांट में प्रॉपर डेवलप करा।
These are the steps, ये सिंपल सिंपल से स्टेप्स हैं, चीज़ों को सिंपल आसानी से याद रखेंगे। मुझे नहीं लगता अभी तक किसी बच्चे को ज़रा सा भी दिक्कत, कंफ्यूजन है ना आ सकता है, है ना, है ना, किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन है या नहीं है, ठीक है ना। These are the things. आखिरी जो टॉपिक मैं तुमको क्विक फॉर्म में समझाना चाहता हूँ, कई बार हम आर्टिफिशियली सीड भी डेवलप करते हैं बच्चों, ये आखिरी टॉपिक है, छोटा सा ही है, बस दो मिनट का काम और है। तो आर्टिफिशियल सीड है ना, हम कुछ उसमें डेवलप कर रहे हैं। फ़ायदा क्या होता है, जैसे यहाँ पर technique of synthetic seed is being done, है ना, कहाँ पर, दो तीन जगहों पर है। सैंडलवुड में कर किया जा चुका है, मलबरी में भी इस पर रिसर्च की जा सकती है, ये तुम्हारे एनसीईआरटी का नहीं, आउट ऑफ एनसीईआरटी। कहाँ पर, भाभा एटॉमिक रिसर्च इंस्टीट्यूट, यहाँ पर कुछ रेडिएशंस की मदद से आर्टिफिशियल सीड्स बनाए गए। फ़ायदा क्या है, आप डायरेक्टली आर्टिफिशियल सीड जो बना रहे हो वो डायरेक्टली प्लांट ग्रो करवाने में मदद कर सकता है। आप सीधे लगा दो नए नए सीड बनाकर, और सालों साल तक इसको संभाल कर रख सकते हो, वायबल रहते हैं, ईजी टू हैंडल और बहुत से यूनिट्स को कर सकते हैं। बट द थिंग इज बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगती है, इसकी प्रॉब्लम है, बाकी तो सब चीज़ें ठीक है, है ना। तो दैट्स इट, आज के लिए इतना ही। And the best thing is, इस चौबीस और पच्चीस जुलाई को आप ग्यारह करोड़ रुपए तक जीत सकते हैं। कितने? ग्यारह करोड़ रुपए तक जीत सकते हैं। सर कैसे? एक स्कॉलरशिप टेस्ट है, स्कॉलरशिप टेस्ट आपके लिए बता देता हूं, चौबीस जुलाई आपके लिए स्पेशली जो टाइम है दो से साढ़े तीन, इसमें आपको एक टेस्ट दिया जाएगा। टेस्ट का नाम क्या है? अनअकैडमी प्रोडिजी। अनअकैडमी प्रोडिजी। फायदा क्या है, अगर आप टॉप टू में आते हो तो आपके पहले तो मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन चाहिए। अगर सिलेक्शन हो जाता तो मेडिकल कॉलेज की फर्स्ट ईयर की फीस अनअकैडमी पे करेगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। And the best thing is get sponsored your first year college free of, first thing. दूसरा, रैंक वाइज आपको प्राइजेस मिल रहे हैं। फर्स्ट टेन बच्चों को एक लैपटॉप मिल रहा है मैकबुक, ग्यारह से पंद्रह वालों को आईफोन ट्वेल्व मिल रहा है। बहुत से ऑप्शन हैं। पंद्रह से बीस वालों को एप्पल आईपैड मिल रहा है, है ना। हालांकि हालांकि अपने अपने शौक हैं, अपने अपने वो हैं, बट मैं इसमें सबसे अच्छी चीज़ तो मैकबुक मानता हूँ। सेकंड नंबर पे मैं इसको मानता हूँ, क्योंकि इसके बिना किसी भी मेडिकल कॉलेज के बच्चे की ज़िंदगी व्यर्थ है। क्यों? आप चलते फिरते पढ़ाई कर रहे हो, छोटा सा टैब है, उसमें लिख भी सकते हो, बहुत से ऑप्शन है ना, एकदम कॉपी की तरह काम होता है, बुक और कॉपी दो, नोटबुक दोनों है। इससे बातचीत कर सकते हो, है ना, हेलो एलेक्सा करके, और अमेजॉन वाउचर से बहुत कुछ मिल सकता है आपको। तो मल्टीपल ऑप्शंस हैं, है ना। आपको साथ में अनअकैडमी की स्कॉलरशिप भी फ्री मिलती है आपको, अगर फर्स्ट टू टेन है। कोड मेरा यूज़ कर लेना टेस्ट देने के लिए, फ्री टेस्ट है, eighty sir is the code, याद कर लो, भूलेंगे नहीं, याद कर लो, है ना, स्पेशली। और आप इनफैक्ट इसको डेली दे सकते हो, बारह जुलाई से इनफैक्ट ये डेली भी होगा, कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं, आप वहाँ पर जाकर ऐप पर जाकर देख लो। कुछ पुराने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इसको दिया और कुछ बेहतरीन फ़ायदे में हैं।
रोज़ाना रात में दस और साढ़े दस बजे आपके टेस्ट होते हैं, जो कि एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं, फुल लेंथ। ये पूरी तरह से फुल लेंथ टेस्ट है। चैप्टर वाइज देना है तो सुबह आठ बजे और साढ़े आठ बजे मुझसे मिलो और हम लोग काफ़ी बेहतरीन तरीके से टेस्ट दे रहे होंगे। अनअकैडमी कॉम्बैट भी दे सकते हो, मेरा कोड यूज़ कर लेना, हर संडे होता है और इसके भी बहुत से फायदे हैं। तो अनअकैडमी बहुत से फ्री टेस्ट करा रहा होता है, एनरोल कर लेना एटी सर कोड लगाकर। हर संडे ग्यारह बजे होता है और एटी सर के नाम से मुझे अनअकैडमी पर फॉलो करके प्लस सब्सक्रिप्शन जिन बच्चों को लेना है, बहुत से स्टडी मटेरियल, एक प्लस की क्लासेस में मैं पढ़ाता रहता हूँ तो देता रहता हूँ चीज़ों को, एक गाइडेंस होता है, एक मेंटोरशिप होती है, तो वो चीज़ें आपको मिलनी है। तो आप मेरे प्लस कोड के साथ में आए, पढ़ाई करें, मेहनत से लगे रहें और जो भी ज़रूरत है मुझे बताएं स्पेशली। तो खूब लगो, खूब मेहनत करो, हार्डवर्क करते रहो और काम बन जाएगा, है ना, और काम बन जाएगा, ठीक है। कोई कष्ट, कोई परेशानी, कोई दुख दर्द नहीं। रात में आज जो क्लास है उसमें ज़रूर आना फुल लेंथ में। चैप्टर हो गया है डन। कल इस चैप्टर का वन शॉट करते हैं छः साढ़े छः बजे और उसका टेस्ट भी कर लेंगे, ठीक है। तो बस मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो, लगे रहो। गुड नाइट बच्चों, गुड नाइट, बाय बाय।